आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारे क्वेश्चन जो है पैराग्राफ टाइप का क्वेश्चन है, जिसमें हमें कुछ डेटा दे रखा है और हमें इसके बेसिस पे नीचे कुछ आंसर करना है। तो हमें कंपाउंड microscope का कंस्ट्रक्शन बताया हुआ है। A compound microscope consist of a metal tube fitted with two convex lenses at the two ends. तो हमारे पास एक मेटल की ट्यूब है जिसमें दो कन्वेक्स LENSES यहाँ लगे हुए हैं। एक को objective लेंस बोलते हैं, एक को eyepiece बोलते हैं। दोनों LENSES का साइज छोटा होता है, लेकिन objective लेंस ज़्यादा छोटा होता है eyepiece से, ठीक है। और ये कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है कि objective लेंस छोटे focal length का होता है और focal length of eyepiece ज़्यादा होती है objective लेंस से, ठीक है। ये सारी बातें हम लोगों को दे दी गई हैं। साथ में जो मेटल ट्यूब है हमने इसको स्टैंड पे रख दिया और दोनों की principal axis को अलाइन कर दिया दोनों LENSES की, ठीक है। The distance between the object and objective lens can be change with screw. और यहाँ हमें यूज दे रखा है कि मैं इसको microorganisms या blood cells को देखने के लिए यूज कर सकता हूँ। हमें बताना है what is the nature of the final image of a compound microscope relative to the object. तो इस पूरी चीज़ को डायग्राम से देखते हैं तो ज़्यादा सेंस बनेगी, ठीक है। तो इस वाले डायग्राम की तरफ देखो, जैसा क्वेश्चन बोल रहा था इसमें दो LENSES भी आपको दिख रही होंगी, एक का नाम objective लेंस और एक का नाम eyepiece, जैसा क्वेश्चन ने ऊपर बोला हुआ है, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और क्वेश्चन में एंड में हमसे पूछ क्या रहा है, state the nature of final image of the compound microscope. तो पहले हमने इससे इमेज फॉर्मेशन करी, इसको ऑब्जेक्ट बनाया, ये तो असली ऑब्जेक्ट है, हमने इसका इमेज फॉर्मेशन किया तो यहाँ पे एक मैग्नीफाइड इमेज बन गई जो कि रियल भी है और इन्वर्टेड भी है। लेकिन अब हमने इस इमेज को ही एज एन ऑब्जेक्ट यूज कर लिया और फिर से इसकी इमेज फॉर्मेशन कर दी तो ये बन गया। तो अब हमें बेसिकली इन दोनों को कंपेयर करके बताना है कि ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में ये कैसा नेचर रखता है। तो इसका नेचर सीधा सीधा बता सकते हो, पहले तो वर्चुअल है, ठीक है, वर्चुअल है ये। एक्चुअली हम लोगों ने कहीं पर ये रेज मीट नहीं कर रही थी जो ये बन गई है, ये वर्चुअल है। साथ में ये इन्वर्टेड है, देख सकते हो हमारा ऑब्जेक्ट सीधा रखा है पर इसकी इमेज उल्टी बन रही है, ठीक है। और साथ में एंड में हाईली एनलार्ज्ड, साइज में भी काफी ज्यादा बड़ी है ये चीज, ठीक है। तो ये है इसका कंप्लीट नेचर फाइनल इमेज का। वर्चुअल है, इन्वर्टेड है और एनलार्ज्ड है। जनरली वर्चुअल के साथ इरेक्ट का कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिलता है, बट ये कोई जनरल केस नहीं है। ये microscope में दो डिफरेंट LENSES को एक साथ यूज किया जा रहा है स्पेसिफिक कॉन्फ़िगरेशन के साथ, इसीलिए इसमें ऐसा अजीब कॉन्फ़िगरेशन भी देखने को मिल रहा है। तो आई होप अभी क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 to 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।